तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूपी की 20 महत्वपूर्ण बड़ी खबरों में। आइए जानते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्य समाचार, टॉप ट्रेंडिंग न्यूज और अन्य राज्यों से भी कुछ खास खबरें हैं। महिलाओं को बड़ी सौगात मिली है, यूपी सरकार ने क्या बड़े लाभ दिए हैं और फ्री राशन अब किस तारीख को मिलने वाला है, इसके बारे में एक लेटेस्ट अपडेट आ गया है। वहीं पर दोस्तों, पेंशन का पैसा आप लोगों को पैंतालीस सौ रुपए नहीं मिला तो किस महीने से आपको पंद्रह सौ रुपए देने की बात सरकार ने कही है और किस महीने से आपको पैंतालीस सौ रुपए मिलेगा, ये जानेंगे। वृद्धा और निराश्रित महिलाओं की पेंशन को लेकर भी एक बड़ा अपडेट है। किसान निधि का पैसा कब आएगा, इसे भी जानेंगे। वहीं पर फ्री बस टिकट के बारे में भी बड़ा अपडेट आ गया है, फ्री में यात्रा आप कर पाएंगे। और साथ ही कई अन्य खबरें हैं। सरसों के तेल भी सस्ते हुए हैं इन जिलों में। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, हमारे साथ आप बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बात कर ले सबसे पहले पेंशन योजना की, तो विकलांग पेंशन धारकों को सिर्फ तीन हजार रुपए तीन महीने का एक एक हजार रुपए दिया गया है। इस वजह से वो काफी ज्यादा निराश हैं और उन्होंने कहा कि पैंतालीस रुपए सरकार नहीं दे रही है, सरकार झूठ बोल रही है। फिलहाल आप यहाँ पे जी न्यूज पर एक बड़ी खबर देख सकते हैं, जहां पर यह साफ साफ लिखा हुआ है कि पेंशन पाने वालों की लगी लॉटरी, सरकार ने डबल कर दी है पेंशन, अब मिलेगा इतना पैसा। और कहीं पर भी क्वेश्चन मार्क नहीं है और यही लेटेस्ट अपडेट आपको हमने दिया है। और ये बहुत पुरानी खबर नहीं है, ये जुलाई की चार तारीख की बड़ी खबर है जो आपके साथ हमने शेयर किया था। अब पैंतालीस रुपए सरकार ने नहीं दिया, इसके बारे में भी अपडेट सामने आया है कि क्यों नहीं मिला। और यहाँ पे आप एक और खबर देख सकते हैं जो जागरण न्यूज पर है, ये बड़े न्यूज़पेपर है जो आपको खबर देते हैं। इसमें भी लिखा है योगी सरकार दिव्यांगों को देगी बड़ा तोहफा, हर महीने मिलेगा पंद्रह सौ रुपए पेंशन, लोन भी कराया जाएगा उपलब्ध। तो अब ये खबर जो है वो सत्ताईस जून के आसपास का है, यानी जब पेंशन की राशि आने वाली थी। तो अब इन्हीं खबरों के सहारे मैंने आपको सही न्यूज दी, लेकिन आपको बता दें दिव्यांगों को पंद्रह सौ रुपए महीने नहीं दिया गया, पैंतालीस रुपए नहीं दिया गया। फिलहाल दोस्तों आपको बता दें अगस्त, सितंबर और अक्टूबर का पैसा पंद्रह पंद्रह सौ रुपए आपको दिया जाएगा, यानी कि जो ये राशि पंद्रह सौ रुपए की देने वाली बात कही गई है, ये आपको अगस्त, सितंबर और अक्टूबर का दिया जाएगा, जो अक्टूबर या नवंबर के बीच में पैंतालीस सौ रुपए मिलेगा। वहीं बात करें विधवा निराश्रित महिलाओं की पेंशनों का, तो अगर आपको पेंशन नहीं मिली है तो अब आपको बता दें जुलाई की पंद्रह तारीख तक आपके खाते में पैसा आ सकता है, क्योंकि इसी दिन किसान निधि के पैसे के बारे में भी अपडेट आ रहा है। दिव्यांगों को पेंशन मिल गई है, अब धीरे धीरे विधवा और निराश्रित महिलाओं को भी पेंशन मिलेगी। वहीं पर दोस्तों अब अविवाहित लोगों को भी मिलेगा हर महीने पेंशन, इस राज्य में किया गया है ऐलान। आपको बता दें हरियाणा की मनोहर लाल खट्टर सरकार ने चुनाव से पहले अविवाहित लोगों के लिए पेंशन का ऐलान कर दिया है, यानी कि जो विवाहित नहीं है उन लोगों को भी हर महीने पेंशन दिया जाएगा। तो दोस्तों कर्नाटक में फ्री बस टिकट के लिए हिंदू शख्स ने पहना बुर्का, ऐसे हुई फेल ट्रिक। आपको बता दें दोस्तों कर्नाटक में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया, जहां एक हिंदू शख्स ने बस के किराए से बचने के लिए बुर्का पहन लिया। शख्स का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। वीडियो में दिखाई दे रहा है कि शख्स ने बुर्का पहन रखा है और उसके पास एक बैग भी है। शख्स का नाम वीरभद्र मठपति बताया जा रहा है, जिसने कर्नाटक सरकार की शक्ति योजना के तहत मुफ्त बस यात्रा के चलते टिकट से बचने के लिए बुर्का पहन लिया है। दरअसल आपको बता दें कर्नाटक में महिलाओं को फ्री बस यात्रा के लिए सुविधा दी गई है, जिसमें ये पुरुष भी लाभ लेना चाह रहा था।
तो राशन योजना को लेकर बड़ा अपडेट आ गया है। दरअसल दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो 11 जुलाई मंगलवार से फ्री राशन मिलना शुरू हो जाएगा। ये जुलाई महीने का राशन होगा। जिला पूर्ति अधिकारी ने शनिवार को ज़िले के सभी राशन दुकानों को तय समय पर वितरण के निर्देश दिए हैं और आपको बता दें दोस्तों, सिर्फ़ 11 दिन राशन का वितरण होगा। 11 जुलाई से वितरण शुरू हो रहा है तो 22 जुलाई तक रहेगा। उन्होंने कहा, अंत्योदय कार्ड धारकों को 14 किलो गेहूँ 21 किलो चावल मिलेगा एक कार्ड पर, यानी अगर आपके कार्ड में एक लोग भी हैं तब भी आपको 35 किलो राशन मिलेगा। पात्र गृहस्थी कार्ड धारकों को पांच किलो राशन मिलेगा, दो किलो गेहूँ, तीन किलो चावल होगा। और बताया जा रहा है कि मोबाइल ओटीपी सत्यापन के माध्यम से निःशुल्क वितरण किया जाएगा। तो चलिए किसान निधि को लेकर बड़ा अपडेट आ गया है। दरअसल दोस्तों, आपको बता दें, सुबह होते ही किसानों को मिली बड़ी खुशखबरी, दो हजार रुपए की किस्त का संदेश सुन नाचने लगेंगे लोग। दरअसल दोस्तों, पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत खातों में अब जल्द ही आपके फोर्टीन किस्त आने वाली है। इस किस्त में भी दो हजार रुपए ही ट्रांसफर किया जाएगा, जिसकी चर्चा तेजी से चल रही है। दरअसल आपको पता है कि तेरहवीं किस्त 27 फरवरी को रिलीज हुई थी। फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल, मई, जून, इस प्रकार से लगभग चार महीने बीत गए हैं। अब जुलाई में पैसा आने की बात कही जा रही है। हर चार महीने में पैसा भेजा भी जाता है और आप यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह जुलाई तक खाते में जारी कर दी जाएगी फोर्टीन किस्त दो हजार रुपए। दरअसल केंद्र सरकार के द्वारा चलाई जा रही है किसान निधि की योजना में आपको दो हजार रुपए मिलेगा। अगर आप किसी अन्य राज्य के रहने वाले हैं तो तीन से चार हजार रुपए दिया जाएगा। तो महँगाई से राहत मिलने वाली है, क्योंकि आपको बता दें सरसों का तेल सस्ता हुआ है। हो गया है कमाल, सरसों के तेल की कीमत चारों खाने चित्त हुई है। जानिए एक लीटर का ताजा भाव क्या है। आप अपने जिले का रेट भी कमेंट करिएगा, जिससे अन्य लोगों को भी जानकारी हो जाए। मानसूनी बारिश में इस बार लोगों को जीना दुश्वार किया है, तो वहीं पर आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी है। पकवान खाना लोग बहुत पसंद करते हैं और आप बड़े आसानी से इसे बनवा पाएंगे। आप महंगाई के इस जमाने में भी सरसों का तेल हाई लेवल रेट से करीब साठ से पैंसठ रुपए सस्ता बिक रहा है। तो आपके पास भी मौका है, जाकर खरीदिए फटाफट सरसों का ताजा रेट जान लीजिए। भारत के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में ही बता दें सरसों तेल की कीमत काफी कम चल रही है, जिसकी खरीदारी कर आप पैसों की बचत कर पाएंगे। दरअसल सरसों का तेल की प्राइस जो है एक सौ पैंतालीस रुपए प्रति लीटर दर्ज किया गया है। वाराणसी में सरसों का तेल एक सौ सैंतालीस रुपए है। जौनपुर में एक सौ चौवालीस रुपए प्रति लीटर सरसों का तेल है। आप इन शहरों का भी रेट देख लीजिए। पश्चिमी यूपी के जिला मेरठ में भी एक सौ पैंतालीस रुपए का लीटर तेल मिल रहा है और दोस्तों मुजफ्फरनगर में भी एक सौ छियालीस रुपए लीटर तेल मिल रहा है। तो अगर आप अपने बच्चों को स्कूल भेजने वाले हैं तो पहले इस खबर को जान लीजिए, क्योंकि कांवड़ यात्रा के चलते यूपी के इन जिलों में स्कूल बंद है, कॉलेज भी बंद किया गया है। दरअसल कांवड़ यात्रा के चलते उत्तर प्रदेश में शिव भक्तों की सुविधा के लिए तमाम इंतजाम किए गए हैं। बीते मंगलवार को कांवड़ यात्रा शुरू हो गई है। इसका समापन पंद्रह अगस्त को होगा, जब भगवान शिव को पवित्र गंगा जल अर्पित किया जाएगा। फिलहाल मुजफ्फरनगर में सोलह जुलाई तक विद्यालय बंद है, तो ऐसे में आप अपने बच्चों को विद्यालय ना भेजें। आठ जुलाई से ही विद्यालय बंद कर दिया गया है सोलह जुलाई तक। वहीं मेरठ, सहारनपुर और बागपत में भी स्कूल बंद किया गया है। आपको बता दें दोस्तों 10 जुलाई से लेकर 17 जुलाई तक school, degree college, coaching centre बंद रहेंगे। इसके अलावा बागपत, सहारनपुर में भी स्कूल बंद करने का निर्देश दिया गया है। बदायूं में भी स्कूल बंद रहेगा। कांवड़ यात्रा के मद्देनजर डीएम मनोज कुमार के निर्देश पर कक्षा एक से आठ तक के स्कूलों को बंद करने का आदेश दिया गया है। वहीं पर पॉलिटेक्निक परीक्षाएं स्थगित कर दी गई हैं। 10 से 15 जुलाई तक होने वाली परीक्षाएं अब 21 जुलाई से शुरू होंगी, 26 जुलाई तक चलेंगी।
तो ज्योति मौर्य और आलोक मौर्य की कहानी तो आपने सुनी ली है, लेकिन अब आप एक और नई खबर जान लीजिए। शादी के बाद पढ़ाया, नर्सिंग का कोर्स कराया, पांच साल के बेटे को छोड़ प्रेमी संग फरार हो गई पत्नी। जी हाँ दोस्तों, एसडीएम ज्योति मौर्य का मामला इन दिनों सुर्खियों में है। हालांकि पूरी तरह समानता तो इस खबर में नहीं है, लेकिन ये किस्सा भी उन्हीं से रिलेटेड है। सहसो बाजार में फिजियोथेरेपी सेंटर चलाने वाले केशव प्रसाद पटेल सराय इनायत थाने में अपने पांच साल के बेटे को लेकर पहुंचे और पुलिस के सामने दुखड़ा रोया। उनकी पत्नी प्रियंका पटेल सारे गहने पैसे लेकर अपने प्रेमी के साथ चली गई। वही गरीब की थाली अब भी खाली, सब्जियों की बढ़ती कीमत पर अखिलेश यादव का बीजेपी पर निशाना है। दरअसल समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने शनिवार को कहा कि भारतीय जनता पार्टी के राज्य में वसूली और लूट के चलते जनता की जेब पर महंगाई का डाका पड़ रहा है। आपको बता दें, सपा मुख्यालय से जारी एक बयान में अखिलेश यादव ने भाजपा सरकार पर हमला करते हुए कहा, समाजवादी पार्टी मानती है कि महंगाई से मुक्ति पाने के लिए भाजपा को सत्ता से हटाना जरूरी हो गया है। हो या शिमला मिर्च हो या हरी मिर्च हो, मशरूम हो, सभी के दाम आसमान छूने लगे हैं। यही नहीं, अरहर, चने की दाल, आटा, चावल भी महंगा हो गया है। अखिलेश यादव ने सवाल किया कि गरीब की थाली अब भी खाली, सामान्य परिवार कैसे पाले, लोग क्या खाएं क्या बचाएं। आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए वेदर के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि भारी बारिश के अलर्ट पर उत्तराखंड में दिल्ली एनसीआर यूपी पर्यटकों पर पाबंदी लगा दी गई है। इन पर्यटक स्थलों पर जाने पर रोक लगा दी गई है। अगर आप भी उत्तराखंड जा रहे हैं या फिर अन्य कोई पर्यटक स्थल पर जा रहे हैं, यूपी के हैं, दिल्ली के हैं, तो ये खबर जान लीजिए। दिल्ली एनसीआर यूपी सहित देश के अन्य राज्यों से उत्तराखंड आने वाले पर्यटकों के लिए बहुत बड़ा अपडेट सामने आ गया है। उत्तराखंड में भारी बारिश के अलर्ट पर पर्यटक स्थलों पर जाने पर पाबंदी लगाई गई है। उत्तराखंड में हरिद्वार, नैनीताल, पिथौरागढ़ में भारी बारिश की वजह से नदियों के जल स्तर में बढ़ोतरी की संभावना बताई गई है। तो ऐसे में अगर आप इन प्लेस पर जा रहे हैं तो मत जाएं, क्योंकि काफी ज्यादा अलर्ट जारी किया गया है, रेड अलर्ट है और आप ऐसे जगहों पर जाएंगे तो फंस सकते हैं। इस वजह से अपना ट्रिप कट कर दीजिए, कैंसिल कर दीजिए। सो दोस्तों, गाजियाबाद से कानपुर सिर्फ साढ़े तीन घंटे में बनने जा रहा है ग्रीनफील्ड कॉरिडोर। यूपी के 10 बड़े शहर होंगे कवर। जी आपको बता दें दोस्तों, देश में कश्मीर से कन्याकुमारी तक सड़कों का तेजी से जाल बिछाया जा रहा है। इसमें एक्सप्रेसवे से लेकर हाईवे शामिल है। आर्थिक दृष्टि से भारत के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में भी भारत माला परियोजना के तहत कई रोड इंफ्रा प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है। तो यूपी के इस जिले में मीट शॉप बंद हुआ है, शराब की दुकानों पर पर्दों से ढका गया है। कांवड़ यात्रा को लेकर सख्ती बरती गई है। एसडीएम सदर सुनीता ने बताया कि शासन के आदेश पर यह कार्रवाई की गई है। यदि किसी के द्वारा इन आदेशों का उल्लंघन होता है तो उसके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। इतना ही नहीं, शराब की दुकानों का भी समय निर्धारित कर दिया गया है। तो पॉक्सो तथा महिला उत्पीड़न के लंबित मामलों के निस्तारण में उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है। दरअसल दोस्तों आपको बता दें, इसमें कमी लाने के लिए, फैसलों में तेजी लाने के लिए 15 जुलाई से 31 जुलाई 2023 तक विशेष अभियान चलाया जाएगा। पॉक्सो एक्ट महिला संबंधी अपराधों में जल्द से जल्द चार्जशीट न्यायालय में दाखिल कर मुकदमे को प्रभावी पैरवी कर अपराधियों को सजा दिलाई जाएगी।
सो दोस्तों, यूपी का वेदर जान लीजिए। 14 जुलाई तक मौसम विभाग ने जारी किया है अलर्ट। इन दो दिनों में बहुत भारी बरसात होने वाली है। पूरे यूपी में बारिश हो रही है, कहीं कम तो कहीं ज़्यादा। बीते 24 घंटे के दौरान उत्तर प्रदेश में 11 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है, जो सामान्य से सत्रह फ़ीसदी ज़्यादा है। वहीं मौसम विभाग ने चौदह जुलाई तक के लिए उत्तर प्रदेश में तेज बरसात, झंझावात, वज्रपात का अलर्ट जारी किया है। आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह के मुताबिक 11 से 13 जुलाई के बीच भारी बरसात के आसार हैं। यह बारिश पूरे प्रदेश को भिगो सकती है। कुछ जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। सो दोस्तों, ये कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़े। मिलते हैं नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।